अगर आपके पास रखे हैं एक आध बर्गर बन और पता है आपके घर में आ गए खूब सारे मेहमान अचानक से तो पता है यार तीन बर्गर बन से क्या ही होने वाला है। उसको डालो पानी के अंदर और उसका ना एकदम हलवा बना लो। हलवा बनाने के बाद इसमें डाल दो सूजी और इसको बस ऐसी ढक के रख दो। तब तक एक पैन लो, उसमें हल्का सा तेल डाल कर ना जितनी भी सब्जियां अगर बची हैं घर पे ना वो सब डाल दो और हल्की फुल्की सब्जी के साथ कुछ मसाले भी डाल दो, जैसे कि नमक, धनिया, थोड़ी सी लाल मिर्च। फिर इसमें डाल दो जो अपने बर्गर बन का हलवा बनाया था ना वो, और सब चीज़ें अच्छे से मिला के इसका डो बना लो। गर्म बहुत है इसलिए आराम से इसका डो बनाना। और अब यहाँ पे आपकी मर्जी है कि आप इसे कौन सा शेप देना चाहते हैं। मैंने इसको कोई भी ऐसा ऐसा शेप दे दिया है। उसके बाद मैं यहाँ ले रही हूँ इको बेक, जिसमें ये सब चीज़ें चिपक ना जाएं इस ट्रे के साथ। दस मिनट के लिए हम इसे एयर फ्राई कर लेंगे और ये मेहमानों के लिए बनकर तैयार हो जाएगा। वो खा के ना बस खुशी हो जाएंगे। तो खाओ पियो, मज़े करो और खुश रहो।